Hello dear students, welcome to our channel. Today we are going to discuss about perioperative nursing care. हमारा आज की क्लास का टॉपिक है perioperative nursing केयर। जैसे कि हम सब जानते हैं कि perioperative nursing केयर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है नर्सिंग पर्सपेक्टिव से, ठीक है। बहुत बार इसमें जो भी एग्ज़ाम्स आती है, नर्सिंग ऑफिसर रिक्रूटमेंट एग्ज़ाम्स होती है, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स होती है, एंट्रेंस एग्ज़ाम होती है, उनमें भी बहुत बार इसके बारे में इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आइए आज हम डिस्कस करते हैं perioperative nursing के बारे में। स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। तो आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं आज की क्लास के कंटेंट्स की। आज की क्लास में हम क्या-क्या टॉपिक्स को कवर करने वाले हैं related to perioperative nursing. First one है इंट्रोडक्शन कि perioperative nursing होती क्या है, कैसे इसमें आ, कैसे इसके स्टेप्स हैं, कौन-कौन से स्टेप्स होते हैं, कैसे काम किया जाता है, वो सारा हम इसमें डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट वन हम डिस्कस करेंगे perioperative nursing की डेफिनेशन की perioperative nursing क्या है। नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे goal of perioperative nursing की perioperative nursing के क्या गोल्स होते हैं, क्यों इसको अलग से रखा गया है, क्यों इसको अलग से क्लासीफाई किया गया है perioperative nursing को। नेक्स्ट है classification of the surgical procedures की सर्जिकल प्रोसीजर्स होते हैं। perioperative nursing की बात हो रही है, इसका मतलब है रिलेटेड टू ऑपरेशन थिएटर बात हो रही है, रिलेटेड टू सर्जिकल प्रोसीजर की बात हो रही है, तो हमें ये पता होना भी ज़रूरी है कि सर्जरीज है वो किस टाइप की होती हैं, कैसे कैसे होती हैं, कौन कौन से उनके क्लासिफिकेशंस हैं। नेक्स्ट हम टॉपिक इसमें आज क्लास में हम देखेंगे phases of perioperative nursing की। तो perioperative nursing की जो कौन कौन सी फेजेज हैं, कितनी फेजेज में इसको क्लासीफाई किया गया है, वो फेज कौन सी फेज कहाँ से कहाँ तक होती है, कैसे उसको डिफाइन किया हुआ है, ये सारा आज हम इस क्लास के अंदर कवर करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं हम आज की क्लास हमारी। First one topic perioperative nursing की। perioperative nursing क्या होती है, देखिए introduction. Perioperative nursing is an nursing speciality that work with the patient who are having operating or other invasive procedure. Perioperative nursing के अंदर क्या बताया गया है कि perioperative nursing है वो नर्सिंग की वो स्पेशलिटी है, वो नर्सिंग की स्पेशलिटी है जो क्या करती है, जिसमें एक नर्स क्या करती है, एक पेशेंट, किसी एक पेशेंट मतलब पेशेंट के साथ काम करती है। कौन से पेशेंट के साथ काम करती है, जो ऑपरेटिंग, जिसके ऊपर कोई ऐसा प्रोसीजर या तो कोई इन्वेसिव प्रोसीजर होने वाला होता है या उसका कोई सर्जरी होने वाली होती है, कोई ऑपरेटिव प्रोसीजर होने वाला होता है। तो उन पेशेंट्स के साथ जो स्पेशलाइज जो नर्सेज काम करती हैं, ठीक है, तो और जो उस दौरान जो नर्सिंग केयर प्रोवाइड की जाती है उसे बोलते हैं perioperative nursing केयर और perioperative nursing. Next one है perioperative nurses work closely with the surgeons and anaesthesiologist and operation theatre technologist की। जैसा कि हम देखते हैं कि इन Operation theatre के अंदर जो एक टीम पूरी एक सर्जरी के लिए पूरी एक टीम की ज़रूरत पड़ती है, ना कि अकेला सर्जन सर्जरी कर सकता है, ना अकेला एनेस्थीसियोलॉजिस्ट, ना ओटी टेक्नीशियन, ऐसा कुछ भी। ये पूरी टीम जब आपस में कोलाबरेट करेगी, एक साथ सब मिलके कोलाबरेशन के अंदर फंक्शन करेंगे, तब जाकर के किसी पेशेंट के ऊपर ऑपरेटिव प्रोसीजर्स है वो कंडक्ट हो पाते हैं। ठीक है, तो देखिए perioperative nursing, perioperative nurses work closely with the surgeon, कि पेरी ऑपरेटिव जो नर्सेज होती हैं वो सर्जन के साथ बहुत ही क्लोजली काम करती है, क्योंकि स्क्रब नर्स, सर्कुलेटरी नर्स, ये सारी सर्जन के ज़्यादा कॉन्टैक्ट में होती है। साथ ही साथ वो कॉन्टैक्ट में रहते हैं एनेस्थीसियोलॉजिस्ट, जो भी एनेस्थीसिया स्पेशलिटी से जो भी डॉक्टर्स होते हैं उनके क्लोजली कॉन्टैक्ट होते हैं, क्योंकि उनके कुछ ऐसे प्रोसीजर, एनेस्थीसिया के कुछ ऐसे प्रोसीजर होते हैं जिनके अंदर भी नर्सेज हेल्प करती हैं। एनेस्थीसिया नर्स होती है, एनेस्थीसिया में भी स्पेशलाइजेशन होता है नर्सिंग के अंदर, एनेस्थेटिक, एनेस्थेटिक नर्स, ठीक है। और operation theatre technologist, operation theatre technologist में जो मशीनरी होती है उनको ऑपरेट करने के लिए ऑपरेशन थिएटर टेक्नोलॉजिस्ट रेस्पॉन्सिबल होते हैं। इन तो इसमें ये बताया गया इस पॉइंट में हमें कि पेरी ऑपरेटिव केयर नर्सिंग के दौरान एक नर्स है वो सर्जन के साथ, एनेस्थीसियोलॉजिस्ट के साथ और ऑपरेशन थिएटर टेक्नोलॉजिस्ट के साथ क्लोजली काम करती है। Next point, in perioperative nursing the nurses perform pre operative, intra operative and post operative nursing care. एक पेरी ऑपरेटिव नर्सिंग के अंदर, पेरी ऑपरेटिव नर्सिंग के अंदर क्या होता है, नर्सेज क्या करती है, प्री ऑपरेटिव ऑपरेशन होने से पहले, इंट्रा ऑपरेटिव ड्यूरिंग सर्जरी और post, post operative after surgery, ये इन फेजेस के अंदर या फिर इस टाइम पे प्री ऑपरेटिव टाइम पे पेशेंट के केयर प्रोवाइड करती है, इंट्रा ऑपरेटिव टाइम में पेशेंट को केयर प्रोवाइड करती है, साथ ही साथ पोस्ट ऑपरेटिव बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती है जो नर्स हमारी, जब पेशेंट पोस्ट ऑपरेटिव एरियाज के अंदर होता है तो उनको क्लोजली मॉनिटर करना होता है कि ब्लीडिंग नहीं हो रही है या कोई रेस्पिरेशन डिफिकल्टी नहीं हो रही है, मतलब जो भी सर्जरी के कॉम्प्लिकेशंस होते हैं उनको हमें क्लोजली मॉनिटर करके रखना होता है। ठीक है, तो नर्स है पेरी ऑपरेटिव नर्सिंग में क्या करती है, नर्स है वो पेशेंट के साथ सर्जरी से पहले, सर्जरी के दौरान और सर्जरी के बाद पेशेंट को केयर प्रोवाइड करती है, तो उसे पेरी ऑपरेटिव नर्सिंग कहते हैं। नेक्स्ट वन है definition of perioperative nursing. Perioperative nursing की जो डेफिनेशन है वो देखिएगा। Perioperative nursing is a care of patient before, during and after the operation और एनी सर्जिकल और इन्वेसिव प्रोसीजर। तो पेरी ऑपरेटिव नर्सिंग क्या है? पेरी ऑपरेटिव नर्सिंग है वो क्या है, नर्सिंग केयर, किसी पेशेंट को नर्सिंग केयर प्रोवाइड करना। कब प्रोवाइड करना? Before the surgery, during the surgery and after the surgery. ठीक है, हो सकता है वो कोई सर्जरी हो, हो सकता है वो कोई डायग्नोस्टिक प्रोसीजर हो रहा हो, चाहे वो इन्वेसिव होगा चाहे नॉन इन्वेसिव होगा। इस दौरान अगर हम पेशेंट को सर्जिकल सर्जरी जो पेरी ऑपरेटिव नर्सिंग है, नर्सिंग केयर है वो प्रोवाइड करते हैं। तो जो पेरी ऑपरेटिव नर्सिंग है, नर्सिंग केयर प्रोवाइड की जाती है पेशेंट को कब? सर्जरी से पहले, सर्जरी के दौरान और सर्जरी के बाद जो पेशेंट को केयर प्रोवाइड की जाती है उसे उस उन, इन तीनों फेजेस के अंदर जो केयर प्रोवाइड की गई उसको कम, कंबाइंड से हम बोलते हैं perioperative nursing care.
नेक्स्ट हम देखते हैं next point, it is in specialised nursing area where the nurse work with a team member of other surgical surgical health care professional. जैसा कि हमने प्रीवियस स्लाइड के अंदर देखा था कि perioperative nursing के अंदर क्या होता है, एक नर्सिंग जो एक ये भी एक नर्सिंग का स्पेशलाइज्ड एरिया है। पेरी ऑपरेटिव या perioperative nursing केयर या perioperative nursing है, वो क्या है, नर्सिंग का एक स्पेशलाइज्ड एरिया है। स्पेशलाइज्ड एरिया है मतलब ऐसा नहीं है कि यहाँ पे अनट्रेंड नर्सेज या फिर ट्रेनिंग नर्सेज होते हैं, यहाँ पे सारे रजिस्टर और ट्रेंड नर्सेज होते हैं, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी क्रिटिकल फंक्शंस परफॉर्म किए जाते हैं ड्यूरिंग द सर्जरीज, ठीक है। तो उनमें एक स्पेशलाइज एक्सपीरियंस नर्सेज होती है, एक टीम होती है पूरी हेल्थ केयर टीम की। तो इसमें क्या होता है, जो नर्सेज होती हैं वो अदर हेल्थ केयर टीम के जो मेंबर्स होते हैं उनके साथ काफ़ी क्लोजली, या जो भी सर्जिकल हेल्थ प्रोफेशनल्स होते हैं जैसे कि एनेस्थेसियोलॉजिस्ट होता है, पीडियाट्रिशियंस होते हैं, पीडियाट्रिक सर्जन्स होते हैं, ठीक है, स्पेशलिटी जो भी स्पेशलिटी के अकॉर्डिंग सर्जन्स होते हैं, ओटी टेक्नीशियंस होते हैं, इन सब के साथ कोलाब्रेशन के साथ नर्सेज क्या करती है, काम करती है during the perioperative nursing phase, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं गोल ऑफ perioperative nursing, कि perioperative nursing के गोल क्या है, क्या इसके उद्देश्य हैं हमारे, कि perioperative nursing का क्या बेनिफिट्स हैं, क्या गोल्स हैं। तो फर्स्ट वन है टू क्योर एन इलनेस और disease by removing the disease tissue और ऑर्गन। जैसा कि हमने बात की थी कि पेरी ऑपरेटिव जो नर्सिंग है वो क्या कर रही है, नर्सिंग perioperative nursing क्या कर रही है, पेशेंट को केयर प्रोवाइड कर रही है। कब? Before surgery, during surgery and after the surgery. तो इसमें क्या है कि हम पेशेंट की सर्जरी के दौरान जो भी कर रहे हैं, जो भी प्रोसीजर कर रहे हैं, तो उसमें हम क्या करते हैं, पेशेंट के बेनिफिशियल बेनिफिट के लिए हम क्या करते हैं, जो भी पेशेंट की बॉडी के अंदर जो भी डिजीज टिश्यू है या जो भी डिजीज पोर्शन है, जिसकी डिजीज जो भी अफेक्टेड जो भी ऑर्गन है, उस ऑर्गन को हम क्या करते हैं, क्योर करने की कोशिश करते हैं by by the method of surgeries. Next one है to visualise the internal structure during diagnosis. जब भी हम किसी डायग्नोस्टिक प्रोसीजर कंडक्ट करते हैं, जैसा कि डायग्नोस्टिक आर्थ्रोस्कोपी, डायग्नोस्टिक शोल्डरोस्कोपी है, डायग्नोस्टिक लेप्रोटॉमी है, डायग्नोस्टिक लेप्रोस्कोपी के लिए हम डायग्नोस करते हैं, तो हम क्या करते हैं इन डायग्नोसिस प्रोसीजर्स के दौरान, ये सारे प्रोसीजर इन्वेसिव होते हैं, ठीक है, और इनके अंदर इंटरनल स्ट्रक्चर्स, बॉडी की जो इंटरनल स्ट्रक्चर्स होती है, जैसे लिगामेंट्स हैं, मसल्स हैं, ठीक है, ठीक है, और इंटेस्टाइन वगैरह हैं, इंट्रा एब्डोमिनल ऑर्गन्स होते हैं, उन सबको क्या किया जाता है, विजुअलाइज किया जाता है, क्लोजली विजुअलाइज किया जाता है ड्यूरिंग द डायग्नोस्टिक प्रोसीजर। तो ये हमारा एक गोल है perioperative nursing का। तो जब भी हम किसी पेशेंट को इस डायग्नोस्टिक प्रोसीजर के साथ गुजर गुजर रहा है या अंडरगोइंग है कोई पेशेंट जो डायग्नोस्टिक प्रोसीजर के अंडरगोइंग है, तो हमें क्या करना होगा, ठीक है, ऑपरेशन तो हो ही रहा है, इन्वेसिव प्रोसीजर है, तो इसका मतलब है कि पेरी, इंट्रा और पोस्ट तीनों टाइप की जो केयर है वो अप्लाई होगी। नेक्स्ट वन है to obtain tissue for examination, या फिर हम इसको इस शॉर्ट फॉर्म में बोल सकते हैं बायोप्सी।
ठीक है। ड्यूरिंग डायग्नोस्टिक प्रोसीजर्स क्या होता है कि सर्जन्स होते हैं वो क्या करते हैं, एक टिश्यू का टुकड़ा लेते हैं और उसको एग्जामिनेशन के लिए भेजते हैं ताकि आगे की प्रोसीजर क्या, कौन सा प्रोसीजर करना है, किस तरीके से मैनेज करना है, ठीक है, मेडिकली मैनेज हो जाएगा या सर्जरी के द्वारा ही मैनेज होगा, ये सारा आइडेंटिफाई करने के लिए वो क्या करते हैं, टिश्यू ऑब्टेन, टिश्यू ले लेते हैं, टिश्यू सैंपल ले लेते हैं और उसको हिस्टोपैथोलॉजिकल एग्जामिनेशन के लिए पैथोलॉजिस्ट को रेफर कर देते हैं। नेक्स्ट है टू प्रिवेंट द इंजरी। तो डिफरेंट टाइप की जो इंजरीज होती हैं उन सबको प्रिवेंट करने के लिए क्या किया जाता है, perioperative nursing का एक गोल है कि हमें पेशेंट को इंजरी से बचाना है। साथ के साथ नेक्स्ट है कि टू इम्प्रूव द अपीयरेंस और कॉस्मेटिक सर्जरीज और प्लास्टिक सर्जरी। तो नॉर्मली क्या होता है, जो कॉस्मेटिक सर्जरी और प्लास्टिक सर्जरीज है ऑपरेशन थिएटर में परफॉर्म की जाएंगी। ऑपरेशन थिएटर में अगर पेशेंट आ रहा है और वहाँ से जाएगा, तो जब पेशेंट आ रहा है तो आते ही हमें क्या होगी पेशेंट के लिए, जैसे मान लीजिए पेशेंट को सर्जरी असाइन हुई है कि हाँ इसकी आज सर्जरी है, तो हमें क्या करना है, immediately perioperative nursing care है उसको स्टार्ट कर देनी है। पेरी ऑपरेटिव में प्री ऑपरेटिव सबसे पहले स्टार्ट होती है। तो क्या होता है, टू इम्प्रूव द अपीयरेंस. तो perioperative nursing में क्या होता है, हम हेल्प करते हैं पेशेंट की अपीयरेंस के अंदर, अपीयरेंस को इम्प्रूव करने के लिए कॉस्मेटिक सर्जरीज होती हैं, प्लास्टिक सर्जरीज होती हैं, उन सबको करने के लिए। नेक्स्ट वन है टू रिपेयर और रिमूव द ट्रोमेटाइज्ड टिश्यू और स्ट्रक्चर। ठीक है, in case of perioperative nursing care के दौरान हम क्या करेंगे, पेशेंट के अंदर जो टू रिमूव जो ट्रोमेटाइज्ड टिश्यू है, ठीक है, और कोई भी स्ट्रक्चर है बॉडी की जो ट्रोमेटाइज हो चुकी है, जो डिजनरेट हो रही है, जिसके अंदर इंजरीज हो रखी है, उन सबको क्या करते हैं, रिपेयर करने का काम करते हैं। या तो रिपेयर हो जाएंगी या वो रिमूव हो जाएंगी। नेक्स्ट वन है टू रिलीव द सिम्टम्स और पेन। पेन को रिलीव करने के लिए भी इंट्रा ऑपरेटिव प्रोसीजर किया जाता है। जैसे मान लीजिए किसी पेशेंट के अंदर अक्यूट इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन है, अक्यूट इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से क्या होगा, पेशेंट का एब्डोमिनल, एब्डोमिनल जो गर्थ है वो बढ़ती रहेगी। ध्यान रखना, एब्डोमिनल गर्थ है वो कहाँ से चेक की जाती है, at the level of umbilicus. तो एब्डोमिनल गर्थ बढ़ती रहेगी जिससे पे-, पेशेंट का एब्डोमिनल डिस्टेंस होगा, डिस्टेंस, डिस्टेंशन होने की वजह से क्या होगा, पेशेंट को एब्डोमिनल पेन होगा और उस पेन को रिलीव करने के लिए क्या करेंगे, डायग्नोस्टिक प्रोसीजर करेंगे। अगर वहाँ पे कुछ इम्पेयर्ड या कुछ भी रप्चर मिला, इंटेस्टाइन रप्चर, अपेंडिक्स रप्चर, कुछ भी मिला, उसको ट्रीट करना है, ठीक है, तो पेशेंट का पेन है वो दूर हो सकता है। तो ये हमारे क्या थे, गोल हैं। किसके गोल हैं, perioperative nursing केयर के ये हमारे गोल हैं। नेक्स्ट वन है classification of the surgical procedure की सर्जिकल प्रोसीजर्स का क्या क्या क्लासिफिकेशन होता है कि किस तरीके से सर्जरीज के अंदर, अ, जो सर्जरीज है वो कंडक्ट की जाती हैं, कौन कौन सी सर्जरीज होती है, किस टाइप की सर्जरीज होती है, उनके बारे में यहाँ पे हम, हम, हम बेसिकली डिस्कस करेंगे। बाकी डिटेल्ड स्टडी हम सर्जरी के बारे में नहीं करेंगे क्योंकि वो हमारा पोर्शन नहीं है।
फर्स्ट वन है बेस्ड ऑन द पर्पज, कि पर्पज के बेसिस पे कौन कौन सी सर्जरीज होती है। फर्स्ट वन है डायग्नोस्टिक सर्जरी। जैसा कि अभी हम थोड़ी देर पहले पिछली स्लाइड में बात कर रहे थे कि डायग्नोस्टिक सर्जरीज होती हैं, तो इसमें देखिए कि डायग्नोस्टिक सर्जरीज क्या होती हैं। The diagnostic surgeries are perform to confirm the diagnosis. ये क्या की जाती हैं? डायग्नोसिस को कंफर्म करने के लिए, ठीक है, की जाती हैं, ठीक है। नॉर्मली क्या होता है कि मान लीजिए हमें लग रहा है यूएसजी में लग रहा है कि अपेंडिक्स है वो रप्चर है, तो हम क्या करेंगे, एंड ठीक है, लेप्रोस्कोपिकली पोर्ट बना करके लेप्रोस्कोपिकली हम क्या करके लेप्रोस्कोपिकली हम एब्डोमेन के अंदर इंसिजन लगा करके लेप्रोस्कोपिकली हम क्या करेंगे, देख लेंगे, अंदर से देख लेंगे कि कैमरे के थ्रू, टेलीस्कोप के थ्रू हम देख लेंगे कि दूरबीन से हम देख लेंगे कि रप्चर है कि नहीं है, ठीक है। तो कंफर्म हो जाएगा, कंफर्म हो जाएगा तो हम आगे की जो स्टेप है वो लेने के लिए कमिटमेंट करेंगे कि हाँ आगे क्या स्टेप लेना है इसके अंदर। तो डायग्नोस्टिक सर्जरीज के अंदर होता है, जैसे कि एसीएल के अंदर होता है, ठीक है, नी आर्थ्रोस्कोपी की जाती है, उसके बाद देखा जाता है कि जो लिगामेंट्स होते हैं, एंटीरियर क्रूसिएट लिगामेंट जो कि नी जॉइंट के अंदर पाए जाते हैं, तो वो जो लिगामेंट्स है वो इंटैक्ट है कि नहीं है, रप्चर है कि है, रप्चर हो चुके हैं या इंटैक्ट है, वो देखने के लिए डायग्नोस्टिक सर्जरी जब वो परफॉर्म की जाती है, जैसे कि बायोप्सी और एक्सप्लोरेटिव लेप्रोटॉमी। तो बायोप्सी के अंदर क्या होगा, टिश्यू सैंपल ले लेंगे जब भी हम डायग्नोस्टिक पर्पज से कोई भी प्रोसीजर कर रहे हैं, कोई भी इन्वेसिव, तो उसमें बायोप्सी लेकर के हम हिस्टोपैथोलॉजिकल एग्जामिनेशन के लिए भेज देंगे। नेक्स्ट है एक्सप्लोरेटिव एक्सप्लोरेटिव लेप्रोटॉमी। इसके अंदर हम पेशेंट को एब्डोमेन को इंसाइज करके उसके बाद हम देखते हैं कि पेशेंट के एब्डोमेन के जैसे इंट्रा एब्डोमिनल ऑर्गन्स के अंदर कोई डैमेज या कुछ रप्चर तो ना हो, तो इसके लिए की जाती है डायग्नोस्टिक सर्जरी। नेक्स्ट वन आती है क्यूरेटिव सर्जरी। क्यूरेटिव सर्जरीज क्या होती है, तो देखिए curative surgeries are perform to cure और ट्रीट द डिजीज कंडीशन. कोई भी डिजीज कंडीशन को ट्रीट करने के लिए अगर हम कोई सर्जरी कर रहे हैं, ठीक है, कोई इन्वेसिव प्रोसीजर कर रहे हैं, उसको हम लेंगे क्यूरेटिव सर्जरीज के अंदर। तो अब देखिए क्यूरेटिव सर्जरीज में कौन कौन सी सर्जरीज हैं। फर्स्ट वन है गैस्ट्रेक्टमी, थायरोडेक्टमी और अपेंडेक्टमी। मान लीजिए किसी पेशेंट का अपेंडिक्स है वो इन्फ्लाम है, तो उसका मैनेजमेंट है, मान लीजिए मेडिकल मैनेजमेंट फेल हो चुका है, मेडिकल मैनेजमेंट कुछ काम नहीं कर रहा है, कंजर्वेटिवली वो चीज़ें मैनेज नहीं हो रही है, तो क्या होगा, लास्ट ऑप्शन हमारे पास क्या बचता है, सर्जरी करना बचता है। तो इंट्रा ड्यूरिंग क्या बोलते हैं, ड्यूरिंग सर्जरी हम क्या करते हैं, by the using the surgical procedure we remove the appendix, we remove the thyroid, in that thyroid that the goitre is present. Gastrectomy, अगर पेशेंट के अंदर कोई भी मान लीजिए गैस्ट्रिक कैंसर है वो रखा है, या कुछ फंडोप्लिकेशन करवाना है या गैस्ट्रेक्टमी करवानी है पेशेंट को, पार्शियल गैस्ट्रेक्टमी है, उन सब के लिए अगर है तो हम क्या करेंगे, सर्जरी करेंगे। तो इससे क्या होगा, पेशेंट की जो डिजीज़ कंडीशन है वो ट्रीट हो जाएगी। जैसे किसी पेशेंट को अपेंडिक्स था और अपेंडिक्स निकाल दी तो पेशेंट की क्या हो गई, डिजीज़ कंडीशन है वो ट्रीट हो गई है। नेक्स्ट वन देखते हैं पैलेटिव सर्जरीज, ठीक है। पैलेटिव सर्जरीज है तो वो क्या होती है, देखिए palliative surgeries are perform to relieve the symptoms without curing the disease condition.
ठीक है, जो पैलेटिव सर्जरीज होती है वो क्या करती हैं, उनकी उन पैलेटिव सर्जरीज हैं वो कब की जाती है, जब डिजीज़ कंडीशन को ट्रीट नहीं किया जा सकता, ठीक है, लेकिन हम वो सर्जरी पैलेटिव सर्जरी करके क्या कर सकते हैं, पेशेंट के दर्द को हम कम कर सकते हैं, पेशेंट की जो सिम्टम्स हैं, साइन एंड सिम्टम्स हैं, जो पेशेंट को प्रॉब्लमेटिक हो रहे हैं, जो प्रॉब्लम कर रहे हैं, उन सबको हम क्या कर सकते हैं, कम कर सकते हैं। तो उस केस के अंदर हम क्या करेंगे, पैलेटिव सर्जरीज की जाती है, ठीक है। जैसे कि नेक्स्ट है reconstructive surgeries. Palliative surgeries in case of cancer की जाती हैं। कैंसर ऑन्कोलॉजिकल कंडीशंस होती है जिनके अंदर उनका क्योर होना पॉसिबल नहीं है, लेकिन वो सर्जरी करके हम पेशेंट की सिम्टम्स को रिलीव कर सकते हैं, पेशेंट के दर्द को कम कर सकते हैं। नेक्स्ट वन है रिकंस्ट्रक्टिव सर्जरीज। रिकंस्ट्रक्टिव सर्जरीज का मतलब है वापस से कंस्ट्रक्शन करना, कुछ डैमेज है या कुछ इंजरी है उसको वापस से रिपेयर करना रिकंस्ट्रक्शन कहलाता है। तो रिकंस्ट्रक्टिव सर्जरीज क्या होती है, देखिए, दीज सर्जरीज मीन्स कि reconstructive surgeries are perform to restore the function of a traumatised tissue, ठीक है। ट्रॉमेटाइज्ड टिश्यू की ट्रॉमेटाइज्ड टिश्यू की फंक्शन को वापस से रिस्टोर करने के लिए क्या किया जाता है, रिकंस्ट्रक्टिव सर्जरीज है वो की जाती है। जैसे कि स्किन ग्राफ्टिंग है, प्लास्टिक सर्जरी कर देते हैं, ठीक है। तो उससे क्या होता है कि जो भी जो भी इंजर्ड एरिया था बॉडी का है, जो भी इंजर्ड टिश्यू था बॉडी का, उसको क्या हो गया, स्किन ग्राफ्टिंग के थ्रू और प्लास्टिक सर्जरी के थ्रू हम क्या कर देते हैं, रिपेयर कर देते हैं। जैसे कि टेंडन का रिपेयर हो गया, ठीक है, एसीएल रिकंस्ट्रक्शन है, ऑर्थोपेडिक्स करते हैं, ठीक है, ऑर्थोपेडिक सर्जरी में आता है एसीएल रिकंस्ट्रक्शन या लिगामेंट रिकंस्ट्रक्शन सर्जरीज होती है। नेक्स्ट वन है ट्रांसप्लांट सर्जरी। ट्रांसप्लांट सर्जरी जैसे कि नाम से ही पता लग रहा है कि ट्रांसप्लांट सर्जरी है, उसके अंदर क्या होगा, एक जो इन्फेक्टेड ऑर्गन होगी, माल फंक्शनिंग या जो बिल्कुल भी फंक्शन नहीं कर रहा है उस ऑर्गन को बाहर निकालेंगे और दूसरा डोनर से लेकर के जो भी अप्रोप्रिएट डोनर है उससे उस हेल्थी ऑर्गन को लेकर के जो अनहेल्थी ऑर्गन था उस ऑर्गन था उसको निकाल के हेल्थी ऑर्गन को हम उसकी जगह क्या कर देंगे, ट्रांसप्लांट कर देंगे। तो देखिए ट्रांसप्लांट सर्जरीज मीन्स कि this type of surgeries are perform to replace the organ that are disease और not functioning. तो अगर मान लीजिए कोई ऑर्गन है उसके अंदर डिजीज हो गई और वो डिजीज क्योर नहीं हो पा रही, और हो सकता है कि कोई ऑर्गन है बॉडी का वो काम नहीं कर रहा है, ढंग से काम नहीं कर रहा है या प्रॉपर फंक्शनिंग नहीं कर रहा है, ठीक है, फेलियर हो चुका है उस ऑर्गन का, तो उस कंडीशन के अंदर हम क्या करते हैं, ट्रांसप्लांट सर्जरीज परफॉर्म करते हैं, जिसमें हम पेशेंट के अंदर जो दूसरा ऑर्गन है वो ट्रांसप्लांट कर देते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे हम देखें तो renal transplantation in the case of in the case of renal failure, कि रीनल फेलियर के केस के अंदर हम क्या करते हैं, रीनल ट्रांसप्लांट हम कर देते हैं। नेक्स्ट वन है कंस्ट्रक्टिव सर्जरीज। कंस्ट्रक्टिव सर्जरीज देखिएगा, कंस्ट्रक्टिव क्या होता है, constructive surgeries, this type of surgeries are perform to restore the function of congenital anomaly. जो रिकंस्ट्रक्टिव में क्या था आपका सही था, लेकिन किसी इंजरी की वजह से वो जो ऑर्गन है वो टूट गया है। जब जैसे मान लीजिए हम एग्जांपल के तौर पे हम बात करते हैं आप खेल रहे थे, खेलते समय आपका घुटने में चोट लगी और आपका एसीएल लिगामेंट है वो टूट गया, तो अब उसको एसीएल को रिपेयर करने के लिए हम जो सर्जरी करेंगे उसे बोल देंगे रिकंस्ट्रक्टिव। लेकिन कंस्ट्रक्टिव सर्जरी कौन सी होगी, ध्यान रखना, कंफ्यूज मत होना। कंस्ट्रक्टिव सर्जरीज वो होंगी जो कंजेनाइटल एनोमलीज प्रेजेंट है, उन एनोमलीज को ट्रीट करने के लिए जो सर्जिकल प्रोसीजर्स किए जाएंगे उनको बोला जाएगा कंस्ट्रक्टिव सर्जरीज। देखिए द देखिए the constructive type of surgeries are perform to restore the function of congenital anomaly. जो कंजेनाइटल एनोमलीज है उनके फंक्शन को ट्रीट करने के लिए, उनके जो फंक्शन है उनको रिस्टोर करने के लिए क्या किया जाता है, कंस्ट्रक्टिव सर्जरीज की जाती है। देखिएगा कौन कौन सी है, जैसे कि क्लेफ्ट पैलेट है। क्लेफ्ट पैलेट के अंदर क्या करते हैं अपन, पैलेटोप्लास्टी सर्जरी करते हैं। तो पैलेटो क्लेफ्ट पैलेट है तो कंजेनाइटल एनोमली है क्लेफ्ट पैलेट, ऐसा नहीं है कि बाहर आया जैसे डिलीवरी होने के बाद क्लेफ्ट पैलेट डेवलप हो गया, ऐसा नहीं हो सकता, ठीक है। क्लेफ्ट पैलेट है वो क्या है, कंजेनाइटल एनोमलीज है, बाई बर्थ बच्चों के अंदर प्रेजेंट होती है, तो उसको ट्रीट करने के लिए क्या किया जाता है, कौन सी सर्जरी की जाती है, उसे बोलते हैं पैलेटोप्लास्टी सर्जरी। और उसके बाद है नेक्स्ट वन है closure of ASD. Closure of ASD का मतलब है closure of atrial septal defect. जो भी हार्ट के अंदर जो एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट है उसको ट्रीट करने के लिए, उसको क्लोज करने के लिए जो सर्जरी की जाएगी वो किस किस क्लासिफिकेशन में आएगी, वो आएगी किस क्लास की सर्जरी होगी, वो होगी कंस्ट्रक्टिव सर्जरीज में इन्वॉल्व की जाएगी, कंसिडर की जाएगी। नेक्स्ट वन है एक्सप्लोरेटिव सर्जरीज। एक्सप्लोरेटिव सर्जरीज में क्या होगा, टू देखिएगा एक्सप्लोरेटिव सर्जरीज में, explorative surgeries are perform to diagnose the extent of the disease for confirmation of the diagnosis. तो एक्सप्लोरेटिव का मतलब है किसी चीज़ को पूरी तरह से खोल करके देखना, किसी चीज़ को पूरी तरह से खोल करके देखने का मतलब है कि उसको अच्छे से डिसेक्शन करके हम देखते हैं कि ये जो डिजीज़ थी वो कहाँ तक फैली हुई थी, किसी डिजीज़ का एक्सटेंट पता लगाने के लिए, और जो हमारा डायग्नोसिस था, जो सस्पेक्टेड डायग्नोसिस था, उसको कंफर्मेटिव डायग्नोसिस में कन्वर्ट करने के लिए हम क्या करते हैं, एक्सप्लोरेटिव सर्जरीज की जाती हैं। यहाँ पे सर्जरीज का बेसिक नॉलेज दिया जा रहा है, सिर्फ बेसिक्स बताए जाएंगे क्योंकि ये हमारे पोर्शन में कवर नहीं होता है, ठीक है। और ये बेसिक्स है, ये हमें आगे हमारी जो perioperative nursing है उसको समझने में हेल्प करेंगे। देखिए अब एक्सप्लोरेटिव सर्जरी में है एक्सप्लोरेटिव लेप्रोटॉमी। मान लीजिए एब्डोमेन में कोई भी डिजीज कंडीशन है, ठीक है, उसका हमें सस्पेक्ट है कि हाँ इस वजह से हो सकती है, इस वजह से हो सकती है, जो भी सस्पेक्ट की साइन एंड सिम्टम्स है वो अराइज हो रहे हैं। अब उन साइन एंड सिम्टम्स को उस जो हमारा जो डायग्नोसिस है उसको कंफर्म करने के लिए हम क्या करेंगे, एक्सप्लोरेटिव लेप्रोटॉमी करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है classification of the surgeries on the basis of urgency, की अर्जेंसी के बेसिस पे सर्जरीज के कौन कौन से क्लासिफिकेशन थे। अभी हमने देखे थे वो थे क्या थे, जो भी सर्जरी का क्लासिफिकेशन था जो हमने पहले देखा था वो था कि जो रिपेयर हो रहा है वो किस टाइप का रिपेयर है, किस बेसिस के ऊपर हमने क्लासीफाई किया था सर्जरी को, ठीक है। नेक्स्ट वन है classification of the surgery based on the urgency. Classification of the surgery based on the urgency. Urgency का मतलब है कि कितनी अर्जेंट है सर्जरी, ठीक है, तो फर्स्ट वन है हमारा इलेक्टिव सर्जरीज कि इलेक्टिव सर्जरी है। इलेक्टिव सर्जरी जैसे कि नाम से पता लग रहा है कि elective, elective surgery, this type of surgeries are pre planned. ये इलेक्टिव सर्जरीज होती है वो हमेशा प्री प्लान्ड होंगी, उसका हमें पहले से पता रहेगा कि ये सर्जरी इस दिन इस डेट को परफॉर्म होनी है। ठीक है, तो ये इलेक्टिव सर्जरीज क्या होती है, वो हमेशा प्री प्लान सर्जरीज होती है। जैसे कि टॉन्सिलेक्टोमी है, हर्निया है, कैटरेक्ट है। तो टॉन्सिलेक्टोमी है और हर्निया और कैटरेक्ट है, ये ऐसी डिजीज कंडीशन है, इनके लिए हम प्लान सर्जरीज कर सकते हैं। हर्निया के अंदर एक हर्निया टाइप आता है ऑब्स्ट्रक्टिव हर्निया, ठीक है, जिसके अंदर क्या होता है, ऐसा हर्निया होता है उसके अंदर क्या होता है, इंटेस्टाइनल का जो लूप है वो किसी भी कैनाल के अंदर फंस जाता है और उसकी वजह से इंटेस्टाइनल के अंदर क्या हो जाता है, ऑब्स्ट्रक्शन हो जाता है। उस कंडीशन के अंदर वो कन्वर्ट होगा, वो कंसिडर किया जाएगा इमरजेंसी में। मान लीजिए इंग्वाइनल हर्निया है, फिमोरल हर्निया है, इंसीजनल हर्निया है, वेंट्रल हर्निया है, ये सारे जो हर्निया के टाइप्स हैं वो सारे कंसिडर किसमें होंगे, ठीक है, इलेक्टिव सर्जरीज के अंदर। इनको हम प्लान, इन हर्नियाज को ट्रीट करने के लिए हम सर्जरी को प्लान करके रख सकते हैं। नेक्स्ट है कैटरेक्ट। कैटरेक्ट का भी प्लान सर्जरी है, ऐसा नहीं है कि दो दिन थोड़ा कम दिखेगा तो कुछ गड़बड़ हो जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट वन है अर्जेंट सर्जरीज। अर्जेंट सर्जरीज में देखिए क्या होता है। अर्जेंट सर्जरीज में है this type of surgeries are necessary for the patient, usually it's done within 24 to 48 hours. ये जो अर्जेंट सर्जरीज होती है वो क्या होती है, पेशेंट के लिए बहुत ज़रूरी होती है। जो अर्जेंट सर्जरीज होती है वो क्या होती है, पेशेंट के लिए बहुत ज़रूरी सर्जरीज होती हैं। इनको जल्दी से जल्दी करना होता है। ठीक है, जल्दी से जल्दी का मतलब हो गया within 24 to 48 hours के अंदर इन सर्जरीज को हमें क्या करना पड़ता है, कंडक्ट करना पड़ता है। सर्जिकल प्रोसीजर्स है वो कंडक्ट करने पड़ते हैं, जैसे कि कॉलिसिस्टेक्टोमी और सी ए बी जी और एम्पुटेशन। कॉलिसिस्टेक्टोमी है कि गॉल ब्लैडर के अंदर स्टोन होना, ठीक है, गॉल ब्लैडर के अंदर अगर स्टोन है तो उसको निकालने के, जो हम गॉल ब्लैडर को रिमूव करेंगे उसको बोलते हैं कॉलिसिस्टेक कॉलिसिस्टेक्टोमी। ठीक है, नेक्स्ट वन है सी ए बी जी। मान लीजिए किसी पेशेंट की जो कोरोनरी आर्टरीज है उनके अंदर ब्लॉकेज है, अब उसको ट्रीट नहीं करोगे तो हो सकता है कि हार्ट को प्रॉपर ब्लड सप्लाई नहीं होगी और वो काम करना बंद कर देगा। तो ये क्या है कि इसके लिए हम 24 टू 48 आवर्स रुक सकते हैं, लेकिन ज़्यादा नहीं रुक सकते, इससे ज़्यादा इंतज़ार नहीं किया जा सकता। इन सर्जरी को जल्दी से जल्दी कंडक्ट करना पड़ता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि हमारा एग्जाम्पल है जो दिया हुआ है एम्पुटेशन। तो एम्पुटेशन में क्या हुआ, मान लीजिए किसी डायबिटिक फुट है, गैंग्रीन बन रहा है, ठीक है, तो वो गैंग्रीन क्या होगा, धीरे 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 एक्सटेंड होता जाएगा। तो इसलिए हमें क्या करना होगा, जल्दी से जल्दी उस गैंग्रीन को हटाना पड़ेगा, उस पार्ट को हमें एम्पुटेट करना पड़ेगा। तो उसके लिए हम 24 टू 48 आवर्स तक हम वेट कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि मतलब अगर इमीडिएटली नहीं किया गया तो वो पूरा पैर काटना पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं होता। उसको एक्सटेंड होने में टाइम लगता है, जो गैंग्रीन बना हुआ है उस गैंग्रीन को एक्सटेंड होने में क्या लगेगा, टाइम लगता है। ठीक है, तो हमें क्या करना है, अप्रोप्रिएट टाइम, जैसे जो क्या है 24 टू 48 आवर्स के अंदर इन सर्जरीज को क्या करना पड़ता है, कंडक्ट करना पड़ता है।
नेक्स्ट वन है इमरजेंट सर्जरी। हमारी जो इमरजेंट सर्जरीज है, इमरजेंट सर्जरी बोल दो या फिर इनको बोल दो इमरजेंसी सर्जरीज हैं। इनमें देखिए the emergency surgeries must be done immediately to preserve the client's life, body and part of function. जो इमरजेंसी सर्जरीज होती है उनके अंदर हमें क्या करना पड़ता है, उनको हमें इमीडिएटली करना पड़ता है। इमीडिएटली हमें वो सर्जरी करनी पड़ेगी, उसके लिए वेट बिल्कुल भी वेट नहीं किया जा सकता। अगर वेट करने गए तो हो सकता है कि पेशेंट की जान है वो जा सकती है, पेशेंट का जो पर्टिकुलर बॉडी पार्ट है वो जा सकता है, ठीक है, तो बॉडी फंक्शनिंग है वो इम्पेयर्ड हो सकती है। तो इन इन इस टाइप की जो सर्जरीज होती है उन सर्जरीज को किस क्लासीफाई किया गया है, उनको बोला गया है इमरजेंट सर्जरीज बोला गया है, उनको बोला गया इमरजेंट सर्जरीज। अब इमरजेंट सर्जरीज में बात करते हैं तो हम देखिए कौन कौन सी है। ट्रेकियोस्टोमी, किसी पेशेंट को अगर रेस्पिरेटरी डिफिकल्टी है, मान लीजिए लेरिंग्स वगैरह के अंदर एडिमा होने की वजह से ब्लॉकेज आ रखा है, तो उस कंडीशन के अंदर हमें क्या करना पड़ेगा, ट्रेकियोस्टोमी करनी पड़ेगी। ट्रेकियोस्टोमी नहीं करेंगे तो थोड़ी देर में पेशेंट की डेथ होने के चांसेज है। तो इसलिए हमें क्या करना है, इमीडिएटली ट्रेकियोस्टोमी परफॉर्म करके पेशेंट का अल्टरनेटिव वे ऑफ रेस्पिरेशन वो एस्टेब्लिश करना है। नेक्स्ट वन इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन। मैंने अभी थोड़ी देर पहले बोला था कि हर्निया इमरजेंसी नहीं है, लेकिन ऑब्स्ट्रक्टिव हर्निया एक इमरजेंसी सर्जरीज में कन्वर्ट होगा। तो इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन है तो उससे क्या होगा, इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन होने की वजह से क्या होगा, इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन की वजह होगा तो उससे क्या होगा, जो इंटेस्टाइन के जो कंटेंट है वो आगे मूव नहीं करेंगे, इसकी वजह से आगे जो कंटेंट आते रहेंगे उनसे क्या होगा, प्रेशर होगा, प्रेशराइज होने की वजह से हो सकता है कि इंटेस्टाइन है वो रप्चर हो जाए। इंटेस्टाइन रप्चर होने की वजह से मान लीजिए पेशेंट जो इंटेस्टाइन रप्चर होगी उसकी वजह से क्या हो सकता है, हो सकता है कि पेशेंट की जान चली जाए, ठीक है। पेरिटोनाइटिस, इलेक्ट्रोलाइट इम्बेलेंस, ये बहुत सारी कंडीशंस होती हैं, वो जैसे जैसे हम क्लास में आगे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे हम इन सबको डिस्कस करेंगे डिटेल के साथ। नेक्स्ट वन है हेमरेज, ठीक है। हेमरेज के अंदर मान लीजिए किसी पेशेंट के अंदर कोई ऐसा बॉडी पार्ट करके कट कट गया है, कोई भी किसी भी इंजरी के अंदर वो इंजर्ड हो गया, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, हेमरेज हो रहा है, तो उसको रोकने के लिए, उस हेमरेज को प्रिवेंट करने के लिए हमें इमीडिएटली सर्जरी करनी पड़ेगी। इमीडिएटली हमें प्रोसीजर्स परफॉर्म करने, सर्जिकल प्रोसीजर्स है वो करने पड़ेंगे ताकि उस हेमरेज को हम रोक सकें। अगर हम हेमरेज को नहीं रोकेंगे तो पेशेंट के अंदर हेमरेजिक शॉक होके और पेशेंट की डेथ होने के चांसेस हो जाते हैं। I hope आपको ये समझ में आ रहा होगा, नहीं आ रहा प्लीज़ अगर आपको कोई भी डाउट है इन क्लास, इस क्लास के अंदर तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, मैं आपके डाउट को क्लियर करने की पूरी कोशिश करूँगी। नेक्स्ट हम देखते हैं phases of perioperative nursing. Phases of perioperative nursing का मतलब है कि नर्सिंग जो perioperative nursing है उसका कौन कौन उसके कौन कौन से फेजेज होते हैं। यहाँ से इस पॉइंट से एज ए नर्सिंग ऑफिसर या एज ए नर्स हमारे काम शुरू हो जाते हैं, ठीक है। अब तक हमने जो पढ़ा वो तो पढ़ा था perioperative surgery, perioperative nursing का इंट्रोडक्शन पढ़ लिया, डेफिनेशन पढ़ ली, गोल पढ़ लिया। उसके बाद हमने सर्जरीज के बारे में देखा कि सर्जरीज क्या होती है, कैसे कैसे कौन किस किस टाइप की सर्जरीज होती है। तो अब हम पढ़ रहे हैं phases of perioperative nursing के, ठीक है। नर्सिंग की perioperative nursing है। फर्स्ट वन है Perioperative nursing has three phases that are as follow. कि perioperative nursing के अंदर वो तीन फेजेज होती है, जैसा कि हम पहले डिस्कस कर सके। देखते हैं अभी कौन कौन सी है। फर्स्ट वन है pre operative phase. Pre operative phase, perioperative nursing की पहली फेज कौन सी है? Pre operative phase. Next है इंट्रा ऑपरेटिव फेज और थर्ड वन है पोस्ट ऑपरेटिव फेज। एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि perioperative nursing है उसको कितनी क्लास, कितनी फेजेज में डिवाइड किया गया है, उसकी कौन सी पहली फेज होती है, कौन सा दूसरा फेज होता है, कौन सा तीसरा फेज होता है। आगे हो सकता है कि क्वेश्चन आपको देखने को मिले कि पहली फेज कहाँ से शुरू होती है, कहाँ खत्म होती है, ऐसे क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। ठीक है, तो ये सब हमें डिटेल से स्टडी करना है, साथ के साथ हमें, हमें हमारे जो ये डाउट्स हैं उनको क्लियर करते हुए हमें आगे बढ़ना है क्लास के अंदर। तो देखिए नेक्स्ट हम देखते हैं, स्टार्ट करते हैं pre operative phase. Pre operative phase क्या होती है उसके बारे में देखते हैं कि the pre operative phase start when the decision to have surgery is made and end when the client is transfer to the operating room. तो जो प्री ऑपरेटिव फेज है perioperative nursing की जो पहली फेज है उसका क्या नाम है? उसका नाम है प्री ऑपरेटिव फेज। तो जो प्री ऑपरेटिव फेज है वो कब शुरू होती है? जैसे ही कोई क्लाइंट डिसीजन लेता है हॉस्पिटल में आने के बाद कि हाँ मुझे सर्जरी करवानी है, वहाँ से शुरू होकर के पेशेंट को ऑपरेशन रूम में शिफ्ट करने तक क्या होता है, ट्रांसफर, ऑपरेशन रूम में ट्रांसफर करने तक या शिफ्ट करने तक की क्या होती है, प्री ऑपरेटिव फेज होती है। ठीक है, ध्यान रखना, भूलना मत। ठीक है, ध्यान रखना है कि प्री ऑपरेटिव फेज कहाँ से शुरू होती है कि जैसे ही क्लाइंट ने एडमिशन लिया सर्जिकल प्रोसीजर को कंडक्ट करवाने के लिए, वहाँ से शुरू होकर के, या फिर कि क्लाइंट ने डिसीजन मेक, डिसीजन बनाया कि हाँ मुझे सर्जरी करवानी है, ठीक है, तो वहाँ से शुरू होकर के क्लाइंट के इंट्रा ऑपरेटिव तक जाने तक, इंट्रा ऑपरेटिव का मतलब है कि क्लाइंट के ऑपरेशन थिएटर में ट्रांसफ़र होने तक का जो जो बीच की जो ड्यूरेशन होगी वो सारी ड्यूरेशन किस में कंसिडर की जाएगी, प्री ऑपरेटिव फेजेस के अंदर वो ड्यूरेशन, वो फेज है वो प्री, प्री ऑपरेटिव फेज के अंदर वो ड्यूरेशन काउंट की जाएगी, कंसिडर की जाएगी। नेक्स्ट वन देखिए इंट्रा ऑपरेटिव फेज, ये है it is the second one phase of, it is the second one phase of perioperative nursing. ठीक है, इसमें क्या होता है देखिए, पेरी ऑपरेटिव इंट्रा ऑपरेटिव nursing क्या होती है, intra operative phase of perioperative nursing में क्या होता है, इसमें देखिए the intra operative phase start when the client is transfer to the operating room and end when the client is admitted to the PACU. यहाँ पे PACU की फुल फॉर्म है पोस्ट एनेस्थीसिया केयर यूनिट। ठीक है, ध्यान रखिएगा, याद रखिएगा, नोट कर लीजिएगा। द इंट्रा ऑपरेटिव फेज, जो इंट्रा ऑपरेटिव फेज है वो कहाँ से शुरू हो रही है, पेशेंट के ओटी में, ऑपरेशन थिएटर में आने से लेकर के पेशेंट के पोस्ट एनेस्थीसिया केयर यूनिट के अंदर ट्रांसफ़र होने के बीच की जो ड्यूरेशन है या बीच का जो टाइम है वो होगा इंट्रा ऑपरेटिव फेज। और इंट्रा ऑपरेटिव फेज के ड्यूरिंग ही क्या किए जाते हैं, जो सर्जिकल प्रोसीजर है वो कंडक्ट किए जाते हैं। अगर कोई हमसे पूछता है कि PERIOPERATIVE NURSING की कौन सी फेज है जिसके अंदर सर्जरी की जाती है, तो हमें बोलना है इंट्रा ऑपरेटिव फेज। ठीक है, इंट्रा ऑपरेटिव फेज के अंदर सर्जरीज है वो कंडक्ट की जाती है। तो देखिएगा कि हमने दो पढ़ ली अभी तक। ठीक है, पहली पढ़ी थी हमने pre operative nursing, pre operative nursing और पेरी और post intra operative nursing. Pre operative nursing या प्री ऑपरेटिव फेज है जो PERIOPERATIVE NURSING की जो प्री ऑपरेटिव फेज है वो कब शुरू हो रही है, वो शुरू होती है पेशेंट के डिसीजन लेने से या पेशेंट के एडमिशन। कॉमनली मतलब अगर हम इसको सिंप्लीफाई करके समझने की कोशिश करें तो ऐसे मान लीजिए कोई पेशेंट अगर सर्जरी के लिए एडमिट हो रहा है तो उस एडमिशन से लेकर के पेशेंट के ओटी में ट्रांसफ़र होने तक के बीच की जो ड्यूरेशन है वो क्या कहलाएगी, वो क्या कहलाएगी, वो कहलाएगी प्री ऑपरेटिव फेज। ठीक है, अब ओटी में ट्रांसफ़र होने से लेकर के ओटी में ट्रांसफ़र होने, ऑपरेशन थिएटर में ट्रांसफ़र होने से लेकर के पोस्ट एनेस्थीसिया केयर यूनिट में आने तक की जो फेज है वो कहलाएगी आपकी इंट्रा ऑपरेटिव फेज। और इसी फेज के दौरान क्या क्या किया जाएगा, जो भी सर्जिकल प्रोसीजर है, डायग्नोस्टिक प्रोसीजर है, वो जो भी इन्वेसिव प्रोसीजर है वो क्या किया जाएगा, कंडक्ट किया जाएगा। नेक्स्ट वन है post operative phase, most important phase for nurses. बहुत बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि फलाने फलाने केस के अंदर कैसे कौन कौन सी पोस्ट ऑपरेटिव नर्सिंग केयर दी जाती है, पोस्ट ऑपरेटिव नर्सिंग है, आप as a nursing post operative nursing के पोस्ट ऑपरेटिव नर्सिंग यूनिट के अंदर आप काम कर रहे हो, आपके पास ऐसा ऐसा केस आया है, इस केस में आपको क्या मॉनिटर करना है, ये सारे टाइप के जो क्वेश्चन है वो पूछे जाते हैं। तो पोस्ट ऑपरेटिव फेज एक नर्सिंग प्रोस्पेक्टस से बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है। देखिए पोस्ट ऑपरेटिव फेज क्या होती है। The post-operative phase start when the client is admitted to the post-anesthesia care unit and, and when the healing is complete. तो ये post operative, post operative phase क्या कह रही है, पोस्ट ऑपरेटिव फेज ये कह रही है कि जब क्लाइंट पोस्ट एनेस्थीसिया यूनिट के अंदर आ गया, वहाँ से पोस्ट ऑपरेटिव फेज शुरू होती है। और जब क्लाइंट पूरी तरह से सर्जरी से हील कर गया, उसके डिस्चार्ज के बाद फॉलो अप सब आ करके हो चुका है, या क्लाइंट डिस्चार्ज हो गया सर्जरी करवा करके, उसके बीच की जो ड्यूरेशन होती है उसको बोलते हैं पोस्ट ऑपरेटिव फेज। तो ये सब था आज की क्लास का हमारा। ठीक है, नेक्स्ट हम देखते हैं इज टू बी कंटिन्यू। ये था आज की हमारी class PERIOPERATIVE NURSING care. ठीक है, PERIOPERATIVE NURSING care की आज की हमारी ये फर्स्ट क्लास थी। इसमें हमने इंट्रोडक्शन वगैरह, PERIOPERATIVE NURSING क्या होती हैं, गोल क्या है, क्लास सर्जरीज का क्लासिफिकेशन पढ़ा, साथ में हमने पढ़ा कि phases of perioperative nursing care, pre, intra और पोस्ट ऑपरेटिव नर्सिंग केयर या पोस्ट ऑपरेटिव नर्स, तो ये सारी चीज़ें हमने स्टडी की हैं। I hope आप सबको ये क्लास समझ में आई हो। अगर आपको कुछ भी डाउट है इस क्लास से रिलेटेड, प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, ठीक है। और साथ ही साथ अगर ये मेरे कंटेंट, मेरे द्वारा जो भी आपको कंटेंट प्रोवाइड किए जा रहे हैं, ठीक है, वो अगर आपकी तैयारी में जो भी नर्सिंग ऑफिसर रिक्रूटमेंट्स एग्जाम्स आपकी डिफरेंट टाइप की आ रखी हैं अभी, जैसे के जी एम यू है, ठीक है, U, U P P S C है, एन एच एम राजस्थान है, एम्स नॉर्सेट है, सबसे इंपॉर्टेंट जो अभी चल रहा है नॉन एम्स नॉर्सेट की एग्ज़ाम है, अगर उन एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन में अगर मेरे कंटेंट्स आपको हेल्प कर रहे हैं, please like share and subscribe. आगे भी इनको शेयर कीजिए ताकि आपके फ्रेंड्स भी अच्छे से तैयारी कर सकें, उनका भी फ़ायदा, उनको भी फ़ायदा मिल सके।